नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
फ्रांस के दो दिन के दौरे के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक दिन के लिए यूएई पहुंच गए हैं। यहां अबू धाबी के एयरपोर्ट पर उन्हें यूएई के क्राउन प्रिंस शेख खालिद ने रिसीव किया। इसके बाद वो राष्ट्रपति शेख मोहम्मद जायद अल नाहयान से मुलाकात करेंगे। पीएम मोदी के स्वागत में बुर्ज खलीफा पर तिरंगे और उनकी तस्वीर के साथ welcome honourable prime minister Narendra Modi लिखा था। पीएम बनने के बाद ये उनका पांचवा यूएई का दौरा है। 2019 में पीएम मोदी को यूएई ने अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ जायद से सम्मानित किया था। दोनों देशों के बीच रणनीतिक साझेदारी को लेकर चर्चा होगी। भारत और यूएई काफी समय से डॉलर छोड़ दिरहम और रुपए के व्यापार करने के समझौते पर डिस्कस कर रहे हैं। ऐसे में पीएम मोदी का यूएई दौरा काफी अहम है। रूस, सऊदी अरब और इराक के बाद यूएई भारत का चौथा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता है। यूएई उन अरब देशों में से एक है जो पाकिस्तान के नजदीकी है। उनकी दोस्ती का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आर्थिक तंगी से जूझ रहे पाकिस्तान को यूएई ने भंडार बढ़ाने के लिए एक अरब अमेरिकी डॉलर की मदद की है। ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी यूएई पाकिस्तान को कर्ज देकर मदद कर चुका है। हालांकि पाकिस्तान से अच्छे संबंध होने के बावजूद यूएई कश्मीर को लेकर भारत के खिलाफ कोई भी बयान देने से बचता है। 2019 में जब भारत ने कश्मीर को विशेष अधिकार देने वाले आर्टिकल 370 को खत्म किया तो यूएई ने इसे भारत का आंतरिक मसला बताया था, जबकि पाकिस्तान भारत के इस एक्शन पर अरब देशों से कड़ी प्रतिक्रिया की उम्मीद कर रहा था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।